ठीक है। अच्छा, इस क्वेश्चन में अगर मेरे से ये बोला जाता कि चेक करो फंक्शन तीन पे कॉन्टिन्यूस है या नहीं है, तो यहाँ से मैंने तीन पे लिमिटिंग वैल्यू निकाला, वो लिमिटिंग वैल्यू निकाला तो क्या हुआ कि लिमिट ही नहीं निकला। तो फंक्शन की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा अभी, अच्छा लिमिट निकालने में तो ये झंझट है, लिमिट निकालने में तो I will सी के तीन की तरफ किस साइड से जा रहा है, छोटा है बड़ा है, ये सब देखने की जरूरत पड़ेगी। बट अगर मेरे को एफ ऑफ जी एक्स की वैल्यू निकालनी पड़े, जैसे अगर मान लिया y is equal to f of g x का हमसे पूछा है ना कि वैल्यू कितना है x is equal to three पे, तो फिर हमें ये देखने की जरूरत नहीं है कि तीन से छोटा है बड़ा है, क्योंकि ये तो एग्जैक्ट तीन है, इसमें तो हम ऐसे ही रखते हुए चले जाएंगे। पहले एक्स के तीन रखा तो यहां से कितना निकला जी थ्री, जाके देखो जी थ्री कितना है, यहां से ये जी थ्री कितना आ गया जीरो। अब इसमें ये नहीं पूछा जाए कि जीरो छोटा है या बड़ा है, क्योंकि जी थ्री का वैल्यू तो जीरो है, ये लिमिट नहीं निकालना है, ये तो वैल्यू निकालना है। तो अब जो इसके अंदर ये आया वो तो जीरो एग्जैक्ट आया, एग्जैक्ट आया तो अब एफ भी नहीं पूछेगा कि वो जीरो से बड़ा या छोटा है, क्योंकि ये फंक्शन का वैल्यू निकालना है। लिमिट में तो हम बोल रहे हैं कि वैल्यू इस तरफ जा रहा है, लिमिट में तो जाता है वैल्यू। वैल्यू फंक्शन का निकालते समय, फंक्शनल वैल्यू निकालते समय कोई कहीं जाता नहीं है, सब कुछ एग्जैक्ट रहता है। तो x is equal to three हमने रखा तो जी थ्री आ गया, जी थ्री का वैल्यू निकाला तो जीरो आ गया एग्जैक्ट। वो ऐसा नहीं हो सकता कि जीरो की तरफ जा रहा है, एक पॉइंट पे वैल्यू कहीं जा थोड़ा ना सकता, एक पॉइंट पे जो वैल्यू है वो है। ये ठीक है, सॉरी कितना आ गया था, एफ जीरो निकालना है मेरे को, यहां से देख लिया एफ जीरो, एफ जीरो ये है दो, ठीक है। तो फाइनली ये वाला वैल्यू कितना आ गया दो। तो अगर मेरे से पूछा है फंक्शन का वैल्यू कितना निकलेगा, वो तो एग्जैक्ट दो आएगा। तो फंक्शन का वैल्यू निकालना तो बहुत आसान काम है, ठीक है। लिमिट में गड़बड़ है, उसमें ये देखने की जरूरत पड़ेगी इधर से बड़ा है छोटा है, तो लिमिट डज not exist हो गया। तो अगर यही क्वेश्चन मान लिया Continuity में पूछा होता कि ये जो composite function f of g x ये कॉन्टिन्यूस है या नहीं है तीन पे, तो पहले तो हमने वैल्यू निकाला, वो वैल्यू दो आया था, फिर हम लिमिट निकालते तो लिमिट डज not exist आया था, डज not exist आया तो डिसकॉन्टिन्यूस, सही है। तो हमारा आंसर क्या होता कि function f of g x is discontinuous at x is equal to three, ठीक है। अच्छा, जैसे हमने तीन रखा तो ये यहाँ जीरो आया, इससे कोई मतलब नहीं है, x का जो ओरिजिनल वैल्यू है वही पॉइंट होता है जिसकी बात कर रहे हैं, ठीक है।
एक बार वापस नई शीट पे वापस लिख लेते हैं। Function f x was x square minus one for x less than zero and is equals to x square plus two for x greater than equals to zero. ठीक है, then function was gx which is x square minus 1 for x less than 3 and is equals to x square minus 9 for x greater than equals to 3. ये ठीक है। Limit and continuity of composite function, हाँ इसमें थर्ड क्या है, limit x is turning towards 1 f of g x. Third part क्या है, limit x is turning towards 1 f of g x, ये आ गया, ये थर्ड पार्ट है। ठीक है, फिर दोबारा हमने बोला कि x कहाँ जा रहा है, 1 को, ये कहाँ जा रहा है, 1 को। फिर हमने बोला g को कोई दिक्कत है क्या 1 पे, तो नहीं। क्यों नहीं है, क्योंकि ये जो वैल्यू है वो, सॉरी जो g है वो तो 3 पे डिसकॉन्टिन्यूस है, तो 1 पे कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, तो चलो फिर हमने बोला कि g का वैल्यू फिर आएगा कितना अगर x 1 को जा रहा है, तो इन दोनों में 1 कहाँ पे कवर होगा, 1 तो 3 से छोटा है, तो ऊपर वाली डेफिनेशन से कवर होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन से। ठीक है, तो अगर इसका वैल्यू 1 को जा रहा है, x का वैल्यू 1 को जा रहा है, तो ये पूरा वैल्यू कहाँ जाएगा, 0 को। तो g को तो कोई दिक्कत नहीं थी, g ने, g ने क्या बोला कि अगर x 1 को जा रहा है तो किसी भी साइड से आए कोई दिक्कत नहीं है, इसका वैल्यू g का वैल्यू तो 0 को जाएगा। ठीक है, अब ऐस, ऐसा करने से क्या हुआ, f के अंदर वाला नंबर कहाँ जा रहा है अब 0 को। फिर हमने f से पूछा कि तेरे को दिक्कत है क्या कि इस आर्ग्यूमेंट 0 को जा रहा है, तो उसने बोला बिल्कुल, ये इसका जो डेफिनेशन ब्रेक हुआ, डेफिनेशन ब्रेक होने का ये मतलब नहीं है दिक्कत है। इसमें क्या हुआ बाई चांस कि जो x लेस देन 0 के लिए जो वैल्यू आया और जो x ग्रेटर देन 0 के लिए वैल्यू आया वो अलग अलग वैल्यू आया, अलग अलग वैल्यू आया इसलिए डिसकॉन्टिन्यूस हो गया। अगर मान लिया इन दोनों जगह से सेम वैल्यू आ जाता, ठीक है, मान लिया ऊपर एक्स स्क्वायर माइनस वन होता, नीचे एक्स क्यूब माइनस वन होता, तो उसमें 0 रखने पे दोनों जगह से वैल्यू बराबर आ जाता, तो वो कॉन्टिन्यूस हो जाता, फिर उसको 0 पे भी दिक्कत नहीं होता, फिर तो हमें कहीं पे भी चेक करने की जरूरत नहीं थी। फिर तो एफ कभी अगर मान लिया एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स क्यूब माइनस वन हो जाए तो एफ कॉन्टिन्यूस हो जाएगा हर जगह, हर जगह कॉन्टिन्यूस हो जाएगा, तो एफ कभी नहीं पूछेगा कि ये छोटा या बड़ा है, लिमिट निकालते सब। ठीक है, तो यहाँ तो अलग अलग वैल्यू आया, इसलिए हम बोले डिसकॉन्टिन्यूस है, इसलिए फिर इस बात का फर्क पड़ेगा कि वो जीरो प्लस है या जीरो माइनस है।
ठीक है, तो अब जी पे तो फर्क पड़ रहा है कि जीरो प्लस है या जीरो माइनस है। ठीक है, तो फिर हम वापस गए इससे पूछने वापस। अगर मैं अब जी का ग्राफ खींचूं, कौन सा डेफिनेशन यूज हुआ इन दोनों में से, ये वाला एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो उसका मैंने ग्राफ बना लिया एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा प्लस वन। ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। तो अगर हम वन की तरफ जाएं, ठीक है, अगर हम वन की तरफ जाएं तो वैल्यू तो ये वन पे तो ये वाला वैल्यू जीरो है। अगर मैं इधर से जाऊं वन की तरफ, क्योंकि यहाँ तो लिखा है limit x is turning towards one, तो इसमें तो वन की तरफ दोनों साइड से जाना पड़ेगा। ठीक है, अगर मैं राइट हैंड साइड से जाऊं तो हम ग्राफ के ऊपर ऊपर से चल के आएंगे, तब तो ये जीरो प्लस को जाएगा। अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड से जाऊं ऐसे, तो ग्राफ के ऊपर ऐसे चलेंगे हम नीचे से ऐसे, तो वैल्यू जीरो की तरफ तो जा रहा है बट नेगेटिव है, तो इस वाले केस में जीरो माइनस होगा। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं निकालूं limit x is turning towards one minus f of g x, उसमें तो क्या है कि ये अगर एक्स वन माइनस को जा रहा है तो जो जी का वैल्यू है वो जीरो माइनस को जाएगा। वन माइनस मतलब वन के अगर मैं लेफ्ट से जाऊं तो इसका जो वैल्यू है, अच्छा ये जो जी एक्स का वैल्यू है वो यहाँ वाई एक्सिस पे प्लॉटेड है, this is not the graph of f of g x. ये तो हम जी एक्स के ग्राफ की हेल्प से पूरा वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, एफ का भी इसमें कहीं रोल नहीं है। तो वाई एक्सिस पे जो प्लॉट कर रखा है वो इस पूरे जी एक्स का वैल्यू आएगा ऑफकोर्स, क्योंकि जी एक्स ही एक्स स्क्वायर माइनस वन के बराबर है जिसका ग्राफ बना रखा है। हाँ, तो अगर एक्स वन तरफ लेफ्ट हैंड साइड से जा रहा है, मतलब इस साइड से अगर हम जाएं वन की तरफ तो ग्राफ नीचे से जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि वन माइनस है तो इसलिए जीरो माइनस है, वो तो जीरो प्लस भी हो सकता है। अगर मान लिया वन पे ग्राफ बाई चांस ऐसे बन जाए, तो जब वन की तरफ लेफ्ट हैंड साइड से जाओगे तब ऊपर से ग्राफ जाएगा, अगर ये वाला केस बन जाए तो इस वाले केस में तो जीरो प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें तो ऐसा बाई चांस हो रहा है कि वन माइनस पे वैल्यू जीरो माइनस है। ठीक है, अब जीरो माइनस आया तो फिर हम एफ के पास गए, इन दोनों में जीरो माइनस कहाँ कवर होगा, ऊपर, तो इस पूरे का वैल्यू कितना आएगा, माइनस वन, तो मतलब इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस वन। वन माइनस और वन माइनस वन में अंतर है, ये समझ में आता है। वन माइनस का मतलब तो एल एच एल है, उसका ये मतलब नहीं है कि एक्स नेगेटिव है। वन माइनस का मतलब तो वन से जस्ट पहले लेफ्ट हैंड साइड से जा रहे हैं, तो वो तो पॉजिटिव वन ही है। ये माइनस वन आया है, ये नेगेटिव वैल्यू है, तो ये तो एल एच एल हो गया। अगर हम बोलें one plus f of g x, तो अगर एक्स जा रहा है वन प्लस की तरफ तो जी का वैल्यू कहाँ जाएगा, वन प्लस की तरफ मतलब इधर से हम जा रहे हैं, इधर से, इधर से आ रहे हैं तो ग्राफ ऊपर से आ रहा है, ऊपर से आ रहा है तो इस बार ये ज़ीरो प्लस हो गया। अब f का आर्ग्यूमेंट f के अंदर, यही f के अंदर लिखा हुआ है, इसका वैल्यू ज़ीरो प्लस को जा रहा है तो फिर f का वैल्यू कहाँ जाएगा? ज़ीरो प्लस मतलब यहाँ, ये तो x यहाँ पे लिखा हुआ है तो f के अंदर कुछ भी लिखा होगा उसका वैल्यू यहीं से देखेंगे। अगर ज़ीरो प्लस यहाँ से जा रहा है तो इसका वैल्यू कहाँ जा रहा है? दो को। तो उसका मतलब है अब f का वैल्यू कहाँ जा रहा है? दो को। ठीक है? तो इससे क्या हुआ कि जो एल एच एल है वो तो माइनस वन हो गया। मतलब अगर मैं एक जगह लिखूँ तो limit x is tending towards one minus f of g x, ये तो फाइनली माइनस वन आया, and limit x is tending towards one plus f of g x, ये वैल्यू टू आया यहाँ से। तो इन दोनों की वजह से क्या हुआ, ये तो अलग अलग वैल्यू आ गया। से ये हुआ कि this limit does not exist हो गया, this limit does not exist. ठीक है।